Hello friends, sociology classes में आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं Herbert Spencer के बारे में। Herbert Spencer ने हमारे sociology में बहुत सारे थ्योरीज दी है और बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स दी है। इनके कॉन्सेप्ट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं sociology को समझने में, इसलिए Herbert Spencer को थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो पहले देख लेते हैं कि आज के क्लास में हम मेनली कौन सी कॉन्सेप्ट को स्टडी करने वाले हैं। हम पहले देखेंगे Herbert Spencer का जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है Survival of the fittest, ये क्या है। फिर देखेंगे organic analogy, evolution of societies, law of evolution और Victorian laissez faire के बारे में। यहाँ पर इन सारे कॉन्सेप्ट को हम डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे जो IGNOU के एग्जाम के साथ-साथ आपको NET, SLET, CUET, UPSC सारे एग्जाम्स में बहुत हेल्प करेगा। यहाँ पर जो भी मटेरियल्स है ज़्यादातर मटेरियल्स IGNOU से लिए गए हैं, इस, इस वजह से ये सारे ऑथेंटिक मटेरियल्स हैं। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट भी है, आप लोग प्लेलिस्ट से स्टडी कर सकते हो, आपको चीज़ें ढूंढने में आसानी होगी। तो चलिए आज का क्लास शुरू करते हैं। हम पहले देखते हैं कि Herbert Spencer ने कौन सी कौन सी बुक्स लिखी है, इनका इंपॉर्टेंट बुक्स क्या है। इनका जो बुक्स है उनमें से जो इंपॉर्टेंट बुक्स है वो है social statistics, the study of sociology, principle of sociology. यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफ sociology जो बुक है ये मेनली थ्री वॉल्यूम का एक बुक है। फिर है the man versus the state. यहाँ पर जो भी बुक्स है इनका आपको यार भी याद रखना होगा, क्योंकि अगर आप एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आंसर कर रहे हो, एग्जाम है आपका, तो आपको ये ईयर्स बहुत अच्छी तरीके से याद होने चाहिए। अब देखते हैं Herbert Spencer का थोड़ा बहुत बायोग्राफी। Herbert Spencer एक बहुत ही अच्छे फैमिली से बिलोंग करते हैं। उनका फादर ही उनका पहले टीचर थे। Herbert Spencer का एक बहुत बड़ा फैमिली होता था। उन्होंने उन लो, वो लोग ने नौ भाई बहन थे, लेकिन वो नौ भाई बहन में से सिर्फ Herbert Spencer ही आखिर तक जिंदा रहे। यानी कि एडल्टहुड में जब Herbert Spencer आए तब बाकी के जो आठ भाई बहन थे वो सारे मर चुके थे। इस वजह से उनका दिमाग में ये जो Survival of the fittest है ये कॉन्सेप्ट बहुत ही एक इम्पैक्टफुल कॉन्सेप्ट है। ये उनका जो लाइफ हिस्ट्री है, इस हिस्ट्री से ही हमारे पास उभर के आता है ये Survival of the fittest का कॉन्सेप्ट।
इन्होंने पूरे लाइफ में बहुत सारे राइटिंग्स लिखी है। इन्होंने Organic analogy की बात की है, हमारे सोसाइटी के साथ ऑर्गेनिज्म का किस तरीके का कंपैरिजन है और हमारा सोसाइटी किस तरीके से इवॉल्व होता है। उन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ इवोल्यूशन, फिर इवोल्यूशन का अलग अलग लॉज और किस तरीके से हमारा सोसाइटी अलग अलग स्टेप्स में इवॉल्व होता है, इसके बारे में भी बहुत सारी स्टडीज़ की है। अब पहले देखते हैं हम Herbert Spencer का जो सबसे main concept survival of the fittest. यहाँ पर बहुत सारे लोगों का इसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे रिसोर्सेज में आप आपको मिलेगा कि Survival of the fittest जो कॉन्सेप्ट है ये चार्ल्स डार्विन का दिया हुआ है, लेकिन ये चीज़ गलत है। ये जो Survival of the fittest का कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट Herbert Spencer का है। ये किस तरीके से उनका कॉन्सेप्ट है ये थोड़ा हम अब देखने की कोशिश करते हैं। Herbert Spencer चार्ल्स डार्विन से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। चार्ल्स डार्विन का जो बुक है द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, ये बुक से वो बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे और इससे उन्होंने बहुत सारी अपनी थ्योरीज डेवलप की थी। इस वजह से हम स्पेंसर को सोशल डार्विनिस्ट भी कहते हैं। उन्होंने बायोलॉजी का जो कॉन्सेप्ट है उन्होंने सोशल साइंसेस में इंप्लीमेंट करने की कोशिश की थी। यहाँ पर अगर हम डार्विन का कॉन्सेप्ट की बात करें तो डार्विन का जो कॉन्सेप्ट था वो कॉन्सेप्ट है नेचुरल सिलेक्शन का कॉन्सेप्ट, यानी कि डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन की बात की थी। यहाँ पर जो भी लोग होंगे वो स्ट्रगल करेंगे लाइफ के लिए और नेचर ही उनको सिलेक्ट करेगा कि कौन जिंदा रहेगा और कौन ख़त्म हो जाएगा या फिर चला जाएगा इस दुनिया से। उसको ही दिमाग में रखते हुए Herbert Spencer ने survival of the fittest term को कॉइन किया था, यानी कि पहली बार Survival of the fittest का कॉन्सेप्ट दिया था Herbert Spencer ने। ये Survival of the fittest का मीनिंग क्या है? यहाँ पर जो भी लोग सोशल या फिर नेचुरल एनवायरनमेंट में रहते हैं वो लोग वहाँ पर एडॉप्ट करके ही रहते हैं। अगर कोई इंसान यहाँ पर एडॉप्ट नहीं करेगा तो वो ख़त्म हो जाएगा, और जब भी वो इंसान यहाँ पर एडॉप्ट कर पाएगा तो वो कंटिन्यू करता रहेगा अपना लाइफ को। इसी वजह से हमारा सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से हम सोसाइटी की भी बात कर सकते हैं कि जब भी हमारे सोसाइटी अगर एडॉप्ट कर पाए ये सोशल एनवायरनमेंट को तब ये एनवायरनमेंट टिकी रहेगी, लेकिन अगर वो एडॉप्ट नहीं कर पाएगा तो वो ख़त्म हो जाएगा। जैसे अगर हम प्रीवियस हमारे सिविलाइजेशन की बात करें, हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो, ये सारे जो सिविलाइजेशन है ये धीरे धीरे ख़त्म हो गई। क्यों ख़त्म हो गई? क्योंकि ये धीरे टाइम के साथ साथ अपने आप को एडॉप्ट नहीं कर पाई। ऐसे ही हम बहुत सारे चीज़ें देखते हैं जो हमारे टाइम टू टाइम ख़त्म हो जा रही है और बहुत सारे ऐसे चीज़ है जो प्रीवियस टाइम से आज तक चला आ रहा है। इसी को कहा जाता है Survival of the fittest, यानी कि जो फिट होगा सोसाइटी में वो ही सर्वाइव करेगा और जो फिट नहीं होगा वो सर्वाइव नहीं करेगा। जैसे अगर हम हमारे लैंड फोन्स की बात करें तो वो अब सर्वाइव नहीं कर सके क्योंकि मॉडर्न टाइम आ गया है, अब मोबाइल फ़ोन्स आ गया है, जिस वजह से हमारा जो लैंड फोन्स था वो धीरे धीरे ख़त्म हो गई है और उनका इम्पोर्टेंस भी बहुत कम हो गया है। अब देखते हैं Herbert Spencer का और एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है Organic analogy. Organic analogy में Herbert Spencer ने मेनली सोसाइटी और ऑर्गेनिज्म को कंपेयर करने की बात की है। उन्होंने ये दो दोनों चीज़ों को कंपेयर करते हुए हमारे सोसाइटी किस तरीके से डेवलप होता है इसके बारे में बात की थी। जैसे अगर हम कोई ऑर्गेनिज्म की बात करें तो उनका हार्ट होता है, हाथ, पाँव, स्टोमक, लीवर, ये सारे चीज़ें होती है। ये सारे चीज़ें इकट्ठा एकजुट होकर ही काम कर सकती है। अगर कोई भी एक चीज़, अगर आपका हार्ट बंद हो गया तो आप काम नहीं कर पाओगे। वैसे ही अगर आपका हाथ टूट गया तो आप काम तो कर पाओगे ले, लेकिन उतना इफेक्टिवली नहीं कर पाओगे। यानी कि हमारा जो सोसाइटी है वो भी एक ऑर्गेनिज्म के जैसे ही है। हमारे सोसाइटी में भी economy, polity, education, religion, family, बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस है। ये सारे इंस्टीट्यूशन एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। जब भी एक इंस्टीट्यूशन टूट जाएगा तो हमारे सोसाइटी में बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकती है, सोसाइटी के फंक्शनिंग में भी प्रॉब्लम आ सकती है। इस वजह से उन्होंने Organic analogy की बात की थी कि हमारा सोसाइटी को हम एक ऑर्गेनिज्म से कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर इसके रिलेटेड कुछ नोट्स है, आप लोग ये देख सकते हो। Herbert Spencer ने सोसाइटी को ऑर्गेनाइज्म ऑर्गेनिज्म से तुलना की थी। उन्होंने कहा था जैसे हमारे इंसान का अलग अलग डिफरेंट पार्ट्स है जो इंटरकनेक्टेड होते हैं, इसी तरीके से हमारा सोसाइटी जो है वो भी फंक्शनिंग में रहने के लिए ये सारे अलग अलग जो सोसाइटी के ऑर्गन्स है या फिर हमारा सोसाइटी का इंस्टीट्यूशंस है वो एक दूसरे के साथ रिलेटेड होने चाहिए, तभी वो फुल्ली फंक्शनल होगा। Herbert Spencer ने इसी Organic analogy को थोड़ा और आगे बढ़ाया। उन्होंने कहा था कि हमारा सोसाइटी जो है ये एक ऑर्गेनिज्म की तरह तो है ही, लेकिन ये ऑर्गेनिज्म से भी थोड़ा आगे है, जिसको उन्होंने कहा था सुपर ऑर्गेनिक एंटाइटी, यानी कि ये एक सुपर ऑर्गेनिक चीज़ है जहाँ पर ये ऑर्गेनिज्म से भी बहुत ज़्यादा है। यानी कि हम जब सारे चीज़ों को एक साथ जोड़ेंगे तो ये इसका सम पार्ट नहीं होगा, ये इससे भी कुछ बड़ा होगा, यानी कि टू प्लस टू फोर नहीं होगा, टू प्लस टू फाइव होगा। यानी कि इसका फंक्शन जब भी एक साथ एकजुट होगा इसका फंक्शन और ज़्यादा बढ़ जाएगा।
अब देखते हैं द इवोल्यूशनरी डॉक्ट्रिन। ये इवोल्यूशनरी डॉक्ट्रिन को हमें स्टेप बाय स्टेप समझना होगा। पहले हम देखेंगे इवोल्यूशनरी डॉक्ट्रिन, यानी कि हमारा सोसाइटी में क्या-क्या प्रोसेसेस है जिस, जिस वजह से हमारे सोसाइटी में चेंजेस आए, आती है और उसका मेन मोटिव्स क्या है। फिर अगले स्टेप में हम देखेंगे कि हमारा सोसाइटी में अलग-अलग स्टेप्स क्या है और फिर देखेंगे लॉज ऑफ इवोल्यूशन के बारे में। तो पहले देखते हैं the evolutionary doctrine. Evolutionary doctrine में हम पहले देखेंगे कि किस तरीके से हमारा सोसाइटी चेंज हो सकता है, हमारा सोसाइटी में किस वजह से चेंजेस आती है। पहला जो प्रोसेस में पहला जो स्टेप है the emerge out of the physical stuff of the world, यानी कि यहाँ पर जो भी फिजिकल चीज़ें हैं ये सारे फिजिकल चीज़ों की चेंजिंग की वजह से ही हमारा वर्ल्ड में चेंज होता है। फिर होता है have their own patterns of transformation and change, यानी कि जो भी फिजिकल चीज़ें हैं उन सारे चीज़ें का अलग-अलग पैटर्न होता है ट्रांसफॉर्मेशन का। हर चीज़ एक जैसी तरीके से ट्रांसफॉर्म नहीं होगा, अलग-अलग जो चीज़ें होंगी वो अलग तरीके से ही चेंजेस होंगे। फिर होता है this patterns is due course decline and dissolve, यानी कि जब भी ये सारी चीज़ें एक फुल्ली फंक्शनिंग फेज में पहुंच जाते हैं तो ये पैटर्न्स धीरे-धीरे डिक्लाइन कर जाती है और धीरे-धीरे डिसॉल्व हो जाती है, यानी कि ख़त्म हो जाती है एक टाइम में। जैसे अगर हम हमारे कंप्यूटर्स की बात करें तो पहले बड़ा, बहुत बड़ा-बड़ा कंप्यूटर्स होते थे और बहुत बड़ा-बड़ा टीवीज भी होते थे, लेकिन ये जो फिजिकल स्टाफ है ये उसका एक अलग पैटर्न होता है ट्रांसफॉर्मेशन का। अगर ये ट्रांसफॉर्मेशन में टिका रहेगा तभी वो बहुत दूर तक जाएगा, लेकिन ये सारे जो टीवी है, बड़ा-बड़ा टीवी और बड़ा-बड़ा कंप्यूटर, ये सारे टाइम टू टाइम अपने आप को अपडेट ना कर पाने की वजह से ये सारे चीज़ें डिक्लाइन हो गई है और ख़त्म हो गई है। अब देखते हैं ये जो सोसाइटी में चेंजेस का जो प्रोसेस है इसके वजह से हम सोसाइटी में क्या-क्या चीज़ें देखते हैं, सोसाइटी कौन सी तरफ से कौन सी तरफ जा रही है। हम नॉर्मली जब भी बात करते हैं तो हमारा सोसाइटी सिंपल सोसाइटी से लेकर कॉम्प्लेक्स सोसाइटी तक डेवलप होता है, लेकिन यहाँ पर मेनली चार चीज़ें हैं जो चेंज होती है। यहाँ पर हम सिंप्लिसिटी टू ऑर्गेनाइज्ड कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं, यानी कि हमारा सोसाइटी सिंपल होता था, अब बहुत कॉम्प्लेक्स हो गई है। फिर इनडिफाइनाइटनेस टू डिफाइनाइटनेस, यानी कि कोई भी चीज़ें डिफाइनाइट नहीं थी उतना ज़्यादा, लेकिन आजकल बहुत ही डिफाइनाइट काम किया जाता है। फिर देखते हैं relatively undifferentiated to increasing specialisation. आजकल हम लोगों को स्पेशलाइज होते देखते हैं कि कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई टीचर है, लेकिन पिछले ज़माने में जब हम प्रिमिटिव सोसाइटीज़ की बात करते हैं तो इतना ज़्यादा स्पेशलाइजेशन की बात नहीं की जाती थी, क्योंकि वहाँ पर सोसाइटी में हर कोई अपने ज़्यादातर काम खुद ही कर लेता था, यानी कि वहाँ पर अनडिफरेंशिएटेबल था, हर कोई अपना काम कर सकता था, बहुत सारी काम अकेला ही कर सकता। लेकिन आजकल हम स्पेशलाइजेशन बहुत ज़्यादा देखते हैं। फिर देखते हैं unstable condition to stable condition, यानी कि प्रीवियस टाइम में हमारा जो सोसाइटी था वो अनस्टेबल कंडीशन में था, लेकिन आजकल धीरे धीरे हमारा सोसाइटी एक स्टेबल कंडीशन में आके पहुंचा है। अब देखते हैं द एवोल्यूशन ऑफ सोसाइटीज, यानी कि सोसाइटी किस तरीके से चेंज होती है। Herbert Spencer ने सोसाइटीज़ का इवोल्यूशन का अलग अलग स्टेप्स क्या कहा है। Herbert Spencer ने दो तरीके से सोसाइटी का क्लासिफिकेशन किया है। पहला जो क्लासिफिकेशन है उसमें चार स्टेप्स कहा है, यानी कि सोसाइटी चार स्टेप्स में इवॉल्व होता है। पहला है सिंपल सोसाइटी, फिर कंपाउंड सोसाइटी, फिर डबली कंपाउंड सोसाइटी और आखिर में ट्रेबली कंपाउंड सोसाइटी। यहाँ पर सिंपल सोसाइटीज जो है वहाँ पर जो यूनिट है, सोशल यूनिट है मेनली, वो होता है फैमिली। फिर कंपाउंड सोसाइटीज में यही होता है क्लैंस। फिर डबल डबली कंपाउंडेड सोसाइटी में मेन सोशल यूनिट होता है ट्राइब्स, और ट्रेबली कंपाउंड सोसाइटीज में मेन जो सोशल यूनिट है वो नेशन या फिर स्टेट होता है। फिर जो दूसरे तरीके का क्लासिफिकेशन है वो है military society and industrial society. यहाँ पर मिलिट्री सोसाइटी यानी कि जो पुराने ज़माने का जो सोसाइटी है उसके बारे में बात की जा रही है, और इंडस्ट्रियल सोसाइटी यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन के आने के बाद हमारे सोसाइटी जो इंडस्ट्रियल हुई है, मतलब आजकल की जो सोसाइटी है उसके बारे में बात की गई है। मिलिट्री सोसाइटी में हम जो सबसे बड़ा फीचर देखते हैं वो है कंपलसरी कोऑपरेशन, यानी कि एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन के साथ ही उन्हें जीना है। अगर एक दूसरे के साथ कोऑपरेट ना करे तो वो लोग जी नहीं पाएंगे। जैसे अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे ले, जो प्रिमिटिव सोसाइटीज़ है वहाँ पर सभी को एक साथ एकजुट होकर ही रहना पड़ता है, नहीं तो अकेला कभी भी सर्वाइव नहीं कर सकता, क्योंकि वो कहाँ पर जाएगा, कहाँ से खाना लाएगा, बहुत सारे जंगल में जानवर रहते हैं, घूमते रहते हैं, तो वो वो अकेला कभी भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा। इस वजह से वहाँ पर कंपलसरी कोऑपरेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। लेकिन हम अगर आजकल की सोसाइटी यानी कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी की बात करें तो यहाँ पर कोऑपरेशन वॉलंटरी है, यानी कि आप एक दूसरे के साथ कोऑपरेट कर सकते हो, अगर आप एक दूसरे के साथ कोऑपरेट नहीं भी करें तो भी चलेगा। यहाँ पर वॉलंटरी बेसिस पे कोऑपरेशन होता है। जैसे अगर कोई भी एक इंसान है वो खुद में ही रहना चाहे, अपना काम करता रहे और दूसरों के साथ सोसाइटी के साथ कोऑपरेट न करे तब भी वो चलेगा।
अब देखते हैं laws of evolution. Herbert Spencer ने हमारा जो ये इवोल्यूशन का प्रोसेस है, ये यूनिवर्सल इवोल्यूशन का प्रोसेस है, इसके बारे में कुछ लॉज की बात की है। यानी कि ये लॉज की वजह से ही हमारा सोसाइटी इवोल्यूशन में होता है, यानी कि इवॉल्व होता है। उन्होंने मेनली थ्री बेसिक लॉ और फोर सेकेंडरी प्रोपोजिशन की बात की थी। ये जो लॉज है मेनली हमारा जो बेसिक लॉज है ये हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और जो सेकेंडरी प्रोपोजिशंस है वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप सीख भी सकते हो, अगर आप छोड़ भी दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो बेसिक लॉज है ये आपको याद रखना ही होगा। यहाँ पर Herbert Spencer ने थ्री बेसिक लॉज की बात की थी। यहाँ पर जो लॉज है वो है law of persistence of force, the law of the indestructibility of the matter, और तीसरा है the law of continuity of motion. यानी कि यहाँ पर जो पहला लॉ है law of persistence of force, यानी कि हमारा जो फोर्स है वो पार्सिस्ट करता है, वो कभी भी खत्म नहीं होता है। फिर है इनडिस्ट्रक्टिबिलिटी ऑफ मैटर, यानी कि जो भी मैटर है वो कभी भी खत्म नहीं होता है, वो एक शेप से दूसरी शेप में जाता है लेकिन वो कभी भी डिस्ट्रक्ट नहीं होता है। फिर है हमारा जो थर्ड लॉ वो है कंटिन्यूटी ऑफ मोशन, यानी कि हमारा सोसाइटी एक मोशन में चलती रहती है, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अगर यहाँ से कोई भी एक चीज़ ख़त्म हो जाए तो सोसाइटी रुकेगी नहीं, ये कंटिन्यूअली मोशन में ही रहेगी। जैसे अगर कोई एक इंसान, इंपॉर्टेंट इंसान भी हो, अगर उसका डेथ हो गई फिर भी हमारा सोसाइटी सर्वाइव करेगा। इसी को उन्होंने कहा था लॉज ऑफ इवोल्यूशन, यानी कि ये थ्री बेसिक लॉज हर सोसाइटी फॉलो करता है। फिर उन्होंने चार सेकेंडरी प्रोपोजिशन या फिर चार सेकेंडरी लॉज के बारे में भी बात की है। ये चार लॉज अगर सोसाइटी फॉलो ना भी करे फिर भी सोसाइटी जिंदा रह सकती है, लेकिन जो बेसिक लॉज है उनको फॉलो करना ही पड़ेगा सोसाइटी को अपने एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए। यहाँ पर जो चार सेकेंडरी लॉ या फिर सेकेंडरी प्रोपोजिशंस है वो है persistence of the relationship between the forces, principle of formal changes and uniformity, principle of least resistance and greater attraction और प्रिंसिपल ऑफ ग्रेजुअल मोशन। ये चारों को भी आप थोड़ा अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। यहाँ पर एक चार्ट है, इस चार्ट से आपको ये जो लॉज है इनको याद रखने में आसानी होगी। यह जो पहला है ये है इवोल्यूशन का प्रोसेस। इसका जो लॉज है इनको हम दो हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला है थ्री बेसिक लॉज और दूसरा है फोर सेकेंडरी लॉज।
यहाँ पर बेसिक लॉज में हम जो भी पहले स्टडी किया है ये सारे चीज़ें हैं। Force tend to persist, the matter is indestructible और मोशन इज कंटिन्यूअस। और जो चार सेकेंडरी लॉज है उनमें हम देखते हैं harmony of all laws, principle of formal changes and uniformity, principle of least resistance and greater attraction, और आखिर में देखते हैं प्रिंसिपल ऑफ ग्रेजुअल मोशन। ये चार्ट को आप लोग थोड़ा अच्छी तरीके से देख लीजिएगा तो आपको चीज़ें समझने में आसानी होगी। अब देखते हैं हमारा आज के क्लास में आखिर आखिरी कॉन्सेप्ट, यानी कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये Herbert Spencer ने दिया है। ये कॉन्सेप्ट है Victorian laissez faire. ये लेजस फेयर का जो कॉन्सेप्ट है ये मेनली हमारे एडम स्मिथ जो इकोनॉमिस्ट है उन्होंने दिया था, लेकिन Victorian laissez faire का जो कॉन्सेप्ट है ये कॉन्सेप्ट दिया था Herbert Spencer ने। यहाँ पर इसका मीनिंग क्या है? Victorian laissez faire का मीनिंग है फ्री मार्केट टाइप सोसाइटी, यानी कि हमें एक ऐसा सोसाइटी बनाना है जहां पर सारी चीज़ों को मार्केट के ऊपर छोड़ देना है, यानी कि मार्केट को पूरा पूरी फ्री कर देना है, उसके ऊपर कोई कंट्रोल इम्पोज नहीं करना है। Herbert Spencer ने कहा था कि जो नेचर है, हमारा जो नेचर है ये बहुत ही एक इंटेलिजेंट है हमारे ह्यूमन बींग्स से भी। इस वजह से गवर्नमेंट को कभी भी ये नेचुरल प्रोसेसेस में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। जो भी इवोल्यूशन हो रहा है, प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन है, उसको होते देना चाहिए, कभी भी इसको रोकना नहीं है। इस वजह से Herbert Spencer ने कहा है कि गवर्नमेंट को जो भी अपने सब्सिडाइज चीज़ें हैं, जो भी वो एक्टिविटीज़ कर रही है, ये सारी चीज़ों को बंद कर देना चाहिए। जैसे लोगों को एडुकेशन प्रोवाइड करना, सैनिटरी मेजर्स देना, फिर उनका जो इम्प्रूवमेंट, जो भी लेबरर्स है उनका कंडीशन को इम्प्रूव करना, ये सारे चीज़ों को बंद कर देना चाहिए और हमारी मार्केट को फ्री कर देना चाहिए। जो जैसा चल रहा है एवोल्यूशन का प्रोसेस उसी तरीके से चले। Herbert Spencer ने कहा है कि ये जो लेजस फेयर है, ये फ्री मार्केट टाइप सोसाइटी है, ये सारे सोसाइटी के ऊपर का एक एपेक्स बॉडी है, यानी कि ये खुद को ही कंट्रोल कर सकता है। कभी भी कोई गवर्नमेंट इसको इंटरफेयर नहीं करेगा। अगर गवर्नमेंट इंटरफेयर नहीं करेगा तब हमारा जो इवोल्यूशन का प्रोसेस है ये नेचुरली चलेगा। आशा करता हूँ आज का ये जो क्लास है Herbert Spencer का, ये आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर क्लास पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयरिंग is caring. अगर आप दोस्तों के साथ चीज़ें शेयर करोगे तभी उनको समझ में आएगा कि आप उनके लिए केयर करते हो। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।